Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर Bharat और पाकिस्तान के रिश्तों पे बहुत ही गहरी पकड़ और खास नॉलेज रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके latest, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब, बहुत शुक्रिया सर क्या आज आप आए, thank you so much sir.
My pleasure, thank you so much.
वैसे तो कई टॉपिक्स हैं आज जिसमें हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले यूनिवर्सिटीज में जो प्रोटेस्ट चल रहा है यूएस में, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, आज इसमें खासकर ये इसका आगाज जो था, मैं थोड़ा सा ये बता दूंगा, इस दिसंबर से हुआ था। तीन यूनिवर्सिटीज थी, अ, उनको यहाँ पे एक रिपब्लिकन, रिपब्लिकन कांग्रेस वुमेन है, अ, मिस स्टेफनिक उनका नाम था, न्यूयॉर्क से।
हम्म।
उन्होंने तीन जो बड़ी यूनिवर्सिटीज थी, यूपेन थी, कोलंबिया थी और एमआईटी के, इनके स-, सदरों को, इनके जो सदूर थे उनको बुला के अ, एंटी इसराइल जो वहां पे उस वक्त, अ, अ, उसी वक्त जो नारेबाजी और चीजें हो रही थी, एंटी सेमिटिक जो थी चीजें, उनके ऊपर क्वेश्चन किया और वहां से ये मूवमेंट शुरू हुई। अब तो खैर, खैर आज जो, अ, दो तीन दिन से इस वक्त अमेरिकन मीडिया भी और सारी इसको कवरेज हो रही है। शुरुआत इस चीज की कोलंबिया यूनिवर्सिटी से हुई थी और इस वक्त ये एनवाईयू, येल, अ, बर्कले और एमआईटी और university of Michigan, Emerson college और टफ्ट, टफ्ट्स जो कॉलेज है वहां तक एक्सपेंड कर चुकी है, टेक्सास और कैलिफोर्निया जा चुकी है, यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना जा चुकी है। तो अमेरिका ऑलमोस्ट सारा ये मूवमेंट कवर इस वक्त कर रहे हैं, लेकिन इसका कोई असर होता नजर नहीं आ रहा है इस वक्त। अ, मैं बताना चाहूंगा कि इस वक्त इसराइल जो है वो हैफा के ऊपर अटैक की तैयारियां कर रहा है। मुहाजिरीन लोगों को वहां से उठा के टेंटों में ले जाएंगे और वो उसके बिल्कुल तैयार है कि उसके ऊपर ग्राउंड इन्वेजन शुरू हो जाए। मैं उसका बैकग्राउंड भी बताता हूं कि उसके असर क्या होगा, ये जंग आगे कहां जा रही है। लेकिन यहां ये जरूर बताऊंगा कि इस वक्त स्टूडेंट्स के तीन मुतालबात क्या है। उनका पहला मुतालबा तो सीज फायर का है कि इसराइल को फौरन सीज फायर करनी चाहिए। दूसरा उनका मुतालबा यह है कि हमारी जो यूनि-, यूनिवर्सिटियां हैं, अमेरिका के अंदर यूनिवर्सिटियां एक रिसर्च सेंटर होते हैं, यहां से नए आइडियाज, नई चीजें, अ, जो है वो परवान चढ़ती हैं। इनकी लैब्स के अंदर ब-, अ, मुसलसल रिसर्च होती है, गवर्नमेंट पैसे देती है, फिर इन गवर्नमेंट को इनको ब-, ब-, काफी फंड मिलते हैं। और यहाँ की यूनिवर्सिटियां एक कारोबार है और बहुत बड़ा कारोबार है। बल्कि मैं इस पे यहाँ मेंशन करना चाहूंगा कि एक मिसाल है कि यूनिवर्सिटी, अ, कोलंबिया यूनिवर्सिटी जो है उसका एंडाउमेंट फंड जो है 835 बिलियन डॉलर उसका फंड है उनका।
इतने लार्ज स्केल के ऊपर इनकी फंडिंग होती है और फिर यहाँ पे बड़ी बड़ी जो कॉरपोरेशंस हैं वो पैसे भी इनको देती हैं और एक इस इस ह्यूज प्रोजेक्ट होता है यहाँ के ऊपर। तो उनका जो स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि जहां हमारी यूनिवर्सिटियों ने पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं और ऐसी कॉरपोरेशंस जो कि इसराइल को सपोर्ट करती हैं, एक तो उनके नाम डिस्क्लोज किए जाए और वो इन्वेस्टमेंट बंद की जाए। तीसरा मुतालबा उनका क्या है? तीसरा मुतालबा उनका यह है कि अमेरिका जो असला सप्लाई कर रहा है इसराइल को, उसको बंद किया जाए। आ, ये तीन मुतालबात हैं। हमारे स्पीकर, कांग्रेस के स्पीकर माइकल जॉनसन, उन्होंने दौरा किया कोलंबिया का, यूनिवर्सिटी का, और उन्होंने वहां पे उनकी जो जो सदर है उनका नाम नेमत शफीक है, उनसे भी मुलाकात की और बाहर निकल के उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने इस सारे लिबरल एजेंडे को उन्होंने सब उन्होंने डिनाई किया और उसकी मजम्मत की उन्होंने। अब ये बताना चाहूंगा कि ये क्यों हो, किस चीज के ऊपर ये सारा ये जो लोग हैं ये कौन है। एक तो समझा ये समझा ये जा रहा है कि स्टूडेंट्स के साथ दूसरी ऑर्गेनाइजेशन लिबरल, जिस तरह के ब्लैक लाइफ मैटर है, इंतीफा है, जो लिबरल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो सारी मिल के अंदर इन सारी चीजों को एनर्जाइज कर रही हैं। एक तो ये खदशात है रिपब्लिकन साइड से, ये एतराज किया जा रहा है कि इसके दर हकीकत इसके पीछे मोटिव्स कुछ और है। लेकिन स्टूडेंट्स जो है ज्यादातर they are motivated हैं। ट्वेंटियथ सेंचुरी की सबसे बड़ी सक्सेसफुल जो मूवमेंट पहले चलाई गई थी साउथ अफ्रीका के, के की हमायत में, बड़ी बड़ी कॉरपोरेशन का बाइकाट किया गया था। दूसरा मॉडल इनके सामने कोलंबिया यूनिवर्सिटी और न्यूयॉर्क की लिबरल यूनिवर्सिटीज के लिए वियतनाम वॉर का था। उस वक्त भी कई अमेरिकन जो थे वो वियतनाम वॉर को सपोर्ट नहीं करते थे, बल्कि एक अभी तक वाकया मशहूर है कि जब सोल्जर्स वापस आते थे तो उनके उनको देखकर बेबी किलर्स बेबी किलर्स के नारे लगाए जाते थे। तो ये उसी तरीके का स्टाइल है। आज भी ये खदशात का इजहार किया जा रहा है कि हो सकता है कि ये स्टूडेंट मूवमेंट जो है ये बड़ी होकर किसी और बड़ी मूवमेंट का, का, का रेफरेंस ना बने, लेकिन इसका असर इस वक्त जो डीप स्टेट है उसके ऊपर कोई इस, इसका असर नहीं है। वो क्यों नहीं है कि एहतजाज जारी है, जहां जाते हैं हमारे प्रेसिडेंट साहब जो जहां भी जाते हैं उनके ऊपर किलर किलर मर्डरर मर्डरर के नारे लगाते जाते हैं। लेकिन उन्होंने बिल्कुल दो दिन पहले ही 95 बिलियन का एक बिल पास किया है जिसके अंदर 61 बिलियन डॉलर यूक्रेन को दिए हैं, 26 बिलियन डॉलर उन्होंने इसराइल को दिए हैं, 8 बिलियन डॉलर उन्होंने ताइवान को डिफेंस पे देने, जिसपे डिफेंस के लिहाज से देने का ऐलान किया है, जिसका चाइना ने उसके उसके ऊपर बहुत एहतजाज किया। अगर देखा जाए तो ये जितने भी एहतजाज हो रहे हैं दुनिया के हर कैपिटल के अंदर उनका असर कोई नहीं। इसराइल अपने टारगेट्स अपनी जंग की तरफ मुसलसल रवां दवा है। चौंतीस हजार लोगों का कत्लेआम किया जा चुका है जिसमें ज्यादातर खवातीन और बच्चे हैं। मास ग्रेव्स मिल रही हैं वहां से और इस तरह की चीजें हैं। लेकिन आ, अगर देखा जाए तो शर्मनाक है कि दो बिलियन मुसलमान हैं इस वक्त दुनिया में आबाद हैं, उनकी सेहत पर कोई असर नहीं है, उनको कोई फिक्र नहीं किसी चीज की, वो अपनी पार्टी के अंदर अपना वो दमादम मस्त कलंदर कर रहे हैं, उन्हें कोई परवाह नहीं है जो कोई मर्जी हो वहां पे। एक तो ये है, दूसरा इंसानियत के नाम के ऊपर भी थप्पड़ है कि दुनिया खामोश है। अमेरिका लग ये रहा है कि नूरा कुश्ती कर रहा है, उधर से उनको पैसे भी दे रहा है, असला भी दे रहा है और साथ एहतजाज भी जारी है। और मैं समझता हूँ ये एहतजाज तो एक फैशन ही बन चुका है अब, जो हमारे लिबरल बच्चे हैं वो सिर्फ वो एक वो जो फ़लस्तीनियों का वो एक कपड़ा सा होता है सर पे लपेट के एक फैशन के तौर पे बस अपनी पार्टी जारी है उनकी, इससे ज्यादा उसका कोई असर नहीं नजर आता है इसमें। आ, लेकिन ये कि इस वक्त जो हम अगले अपने टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे कि इस वक्त इलेक्शन Bharat के अंदर भी तेजी से जारी है, वहां पे वहां पे भी कई चीजें अपोजिशन भी अपने उन पे वार कर रही है मोदी साहब की स्पीचेस के ऊपर। मोदी साहब को जी सेवन से इनविटेशन भी आई है, इटली के आ, उनकी जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने भी भेजी है। आ, पाकिस्तान के अंदर जो अगर देखा जाए, बात की जाए, आज सबसे बड़ी बात यह थी कि फवाद चौधरी साहब ने एक सुबह उठते ही आज ट्वीट की है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानियों की 11 बिलियन की, आप एक बिलियन के लिए तरसते फिर रहे हैं पाकिस्तानी, आईएमएफ के सामने घुटने आपने जो है वो गाड़ दिए हैं, लेकिन 11 बिलियन डॉलर की प्रॉपर्टीज आपकी पड़ी हैं दुबई के अंदर, जिसका मैं हमेशा आपको कहता हूं कि पाकिस्तान को आपके लंदन की प्रॉपर्टियां और दुबई की प्रॉपर्टियों के ख्वाब जो हैं वो आपको तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। बल्कि मैं हैरान हूं, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक भी हैरान होता होगा कि ये कर्जा लेने आते हैं बार बार, लेकिन पाकिस्तान के लिए कोई भी लॉन्ग टर्म प्लानिंग किसी की नहीं है, किसी कोई अगली जनरेशन को पढ़ाने में इंटरेस्टेड नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर कोई नए एयरपोर्ट नई सड़कें बनाने में कोई इंटरेस्टेड नहीं है, तालीम के लिए कोई इंटरेस्टेड नहीं है, कर्जा कहते हैं दें और भागे हम यहां से। तो वो मैं हमेशा ये कहता हूं, ये जो कर्जा लिया जाता है, ग्रांटें जो मौसमियात, माहौलियात, एनवायरमेंटल के लिए ली जाती हैं, वो पाकिस्तान पहुंचती नहीं। वो सबसे बड़ा पहला फिल्टर लंदन का है, लंदन से वो डॉलर बच जाए तो दुबई रुक जाते हैं, उससे आगे फिल्टर लगा दिए आपने, उससे आगे डॉलर पहुंच ही नहीं पा रहे आप।
सर एनर्जी सेक्टर में भी काम नहीं कर रहे, क्योंकि एनर्जी सेक्टर में काम कर लेंगे तो फैक्ट्रीज ओपन हो जाएंगी, जो ये trade trade करते रहते हैं तो यहाँ से भी तो कुछ भेजना होगा, वो कैसे बनेगा?
आप आप स्मगलिंग चाहते हैं, trade नहीं चाहते। बल्कि trade के हवाले से आपने अच्छा किया। एक और चीज इस वक्त आज बहुत बल्कि Bharat तक पहुंच चुकी है खबर, आरिफ हबीब साहब हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कराची में बिजनेसमैनों का एक जलसा किया, मीटिंग की, और आरिफ हबीब साहब जो कि पाकिस्तान के अच्छे बिजनेसमैन हैं, उन्होंने खड़े होकर बात की कि पड़ोसियों और बिलखसूस Bharat के साथ trade की बात की जाए, जिसको इस वक्त Bharat के मीडिया ने भी कवर किया है कि क्या प्राइम मिनिस्टर साहब ये फैसला कर सकते हैं या फैसला करने की ताकत रखते हैं या नहीं, ये इस वक्त Bharat में भी डिस्कस हो रहा है। लेकिन Bharat के साथ trade आपने खुद बंद किया था, Bharat ने बंद नहीं किया था। लेकिन इस वक्त क्वेश्चन ये है कि Bharat आपके साथ trade में इंटरेस्टेड नहीं है इस वक्त। उनकी जब भी बात की जाए तो वो कहते हैं कि पहले हमारे टेररिज्म के हवाले से हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं पहले उनको एड्रेस किया जाए, उसके बाद हम बात करेंगे। तो ये भी एक एक पाकिस्तान के अंदर हुई है। मैं आपको शायद पता होगा कि मैं मुसलसल इस चीज़ का सबसे बड़ा एडवोकेट हूँ बहसीत एक पाकिस्तानी अमेरिकन कि अगर यूएई और इसराइल जो है आपस में trade कर सकते हैं, चाइना और Bharat trade कर सकते हैं, अमेरिका और चाइना कर सकते हैं, तो आपको क्या प्रॉब्लम है। लेकिन उसमें दुख के साथ ये है कि अब पाकिस्तान के अंदर कोई भी फैसला कौम की भलाई के लिए नहीं किया जाता, पाकिस्तान की भलाई के लिए नहीं, पर्सनल इंटरेस्ट जो है उसको उसको पहले उसको कमीशन पे, किक बैक्स पे। Bharat अगर आज trade करना चाहे, कोई किक बैक्स दे तो हो सकता है शाम तक trade शुरू हो जाए, कोई पता नहीं इस बात। लेकिन वो किक बैक्स के पे हम इंटरेस्ट लेते हैं, चाहे वो सी पैक हो तो हम पिज़्ज़े बना लेते हैं, चाहे कुछ और हो तो फिर, या तो फिर Bharat कहे कि हम trade करेंगे, आपको पैसे देंगे, किक बैक्स देंगे, तो शायद ये चालू हो जाए काम। वरना हम इस वक्त चीजें Bharat से दुबई जाती हैं, दुबई से पाकिस्तान आती हैं। आप बड़ी खुशी के साथ वो सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं हो पा रहा। ग्यारह मिलियन डॉलर की प्रॉपर्टियां दुबई में आपने ऐसे तो नहीं, फ्री में तो नहीं ली ना, आपने इस इस कौम को धोखा दिया है। पाकिस्तान का खून पसीना चोरी करके भागे गए हैं यहाँ से लोग। और ब्रिटिश एजेंट्स जो है वो, मैं हमेशा ये कहता हूँ, जो तीन डिफरेंट किस्म के जो आपके ब्रिटिश एजेंट हैं वो आपको भंभोड़ भंभोड़ कर खा रहे हैं, जिस तरीके से अल-ईमान अल-ईमान हो रहा है, ज्यादती है। लेकिन क्या।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo Kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और एनालिसिस आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे like और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए latest, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मजेदार वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.